मनुष्य की अमूल्य निधि उसकी संस्कृति होती है। संस्कृति एक ऐसा पर्यावरण है जिसमें रहकर व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी बनता है और प्राकृतिक पर्यावरण को अपने अनुकूल बनाने की क्षमता अर्जित करता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel में। आज हम बात करने वाले हैं रामसेतु पुल के बारे में। हिंदू धर्म का इतिहास न केवल आध्यात्मिक दृष्टि से अपितु वैज्ञानिक दृष्टि से भी बहुत उन्नति कर रहा है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है हमारे महापुरुषों के द्वारा किया गया रामसेतु का निर्माण। यह इतना विशाल व अद्वितीय निर्माण था कि आज तक वैज्ञानिक इसकी प्रशंसा करते नहीं थकते हैं। समय बीतने के साथ साथ यह जर्जर होता गया, यानी कि कमज़ोर होता गया। व पंद्रहवीं शताब्दी में समुद्र में आए भयानक चक्रवात के बाद यह समुद्र के अंदर डूब गया। उससे पहले यह भारत व श्रीलंका के लोगों के बीच आवाजाही के लिए प्रमुख मार्ग था। इस सेतु के द्वारा लोग अपना सामान, वाहन इत्यादि के साथ यात्रा करते थे। लेकिन सबसे ज़्यादा आश्चर्यजनक बात यह है कि आखिर इस सेतु का निर्माण किस प्रकार हुआ कि इसके पत्थर पानी में डूबने की बजाय तैरने लगे। इस बात पर वर्षों तक देश विदेश के कई वैज्ञानिकों ने शोध किया व पता लगाया कि आखिर इसके पीछे क्या रहस्य है। वैज्ञानिकों के द्वारा किए गए शोध से पता चला कि समुद्र मंथन के पानी पर सेतु बनाने के लिए जिन पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था वह दरअसल ज्वालामुखी के विस्फोट में लावा से निकले पत्थर थे। क्योंकि ज्वालामुखी के अंदर का तापमान इतना अधिक होता है कि वह कठोर से कठोर वस्तु को पिघला दे, इसलिए रामसेतु के निर्माण में इसके लावा के पत्थरों का इस्तेमाल किया गया था। जब यह लावा के पत्थर कम तापमान के संपर्क में आते हैं तो यह अत्यधिक कठोर आचरण वाले हो जाते हैं। इसमें कई सूक्ष्म छिद्र होते हैं जिनमें हवा भरी होती है। जब इन पत्थरों को पानी में फेंका जाता है तो इन छिद्रों में हवा भरी होने के कारण यह स्पंजी बन जाते हैं, जिस कारण इनका घनत्व पानी से कम हो जाता है व ये पानी में तैरने लग जाते हैं। इसलिए जब भगवान श्री राम के नेतृत्व में समुद्र पर सेतु का निर्माण किया गया, तब विभिन्न स्थानों में वानर सेना को भेजकर ज्वालामुखी के इन्हीं पत्थरों, चट्टानों को मंगवाया गया था ताकि ये पानी में डूबे नहीं। वानर सेना के अथक प्रयास के कारण केवल पाँच दिनों के अंदर ही भारत से श्रीलंका के बीच सौ योजन के सेतु का निर्माण हो गया, जो आज तक विद्यमान है। रामसेतु को नल नील सेतु भी कहते हैं। भारत के दक्षिणी भाग के अलावा श्रीलंका, जापान सहित अनेक स्थानों में ऐसे पत्थर मिलते हैं। भारत के दक्षिण पूर्व में रामेश्वरम और श्रीलंका के पूर्वोत्तर में मन्नार द्वीप के बीच चूने की उथली चट्टानों की चैन है। इसे भारत में रामसेतु और दुनिया में एडम्स ब्रिज यानी कि आदम का पुल के नाम से जाना जाता है। एंड इस पुल की लंबाई करीब 30 मील यानी कि 48 किलोमीटर है। यह स्ट्रक्चर मन्नार की खाड़ी और पाक स्ट्रेट को एक दूसरे से अलग करता है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।